हेलो स्टूडेंट, मैं हूं आपके साथ B S P sir, B S P तरफ से नमस्कार। आज हम लोग फिजिक्स स्टार्ट क्लास में जाने वाले हैं। आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ की हिंदी ना, क्लास ट्वेल्थ की हिंदी जो पूरे आप लोग की बिहार बोर्ड में क्लास ट्वेल्थ में पूरे सौ नंबर का मार्क्स का पूछता है जो हिंदी। और हिंदी में जो काव्य खंड और गद्य खंड में लिखा गया जो हम लोग का जो बुक है दो भागों में बांटा गया, एक होता है गद्य खंड, एक होता है काव्य खंड। तो काव्य खंड के बारे में हम लोग एक चैप्टर के जान चुके हैं, जो उसका नाम क्या है, चैप्टर का नाम है कड़बक ना, जिसके द्वारा लिखा गया था मलिक मोहम्मद जायसी जी के द्वारा लिखा गया यह क्या है, कविता है ना। तो उस पाठ का पूरा इंट्रोडक्शन के साथ साथ पूरा परिचय भी किए हैं, उसका वीडियो हम डाल चुके हैं, वहाँ से भी जाकर यूट्यूब चैनल से जाकर देख सकते हैं ना। चलिए हम लोग जानते हैं कि इसकी पाठ में जो कड़बक पाठ है, इस पाठ में कितने ऐसे कौन कौन से जो VVI question है, जो इम्पोर्टेंट प्रश्न है, उसी पाठ्य प्रश्न को बारे में हम लोग क्या करने वाले हैं, जानने वाले हैं, जो आसान भाषा में हम लोग पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे कि एकदम बेहतरीन तरह से आसान भाषा में हम लोग पढ़ने वाले हैं। चलिए चलते हैं हम लोग अपने क्वेश्चन की तरफ चलते हैं ना। चलिए चलते हैं हम लोग पहला नंबर क्वेश्चन हम लोग को दिया है कि पहला नंबर क्वेश्चन हम लोग को लाइन पे आ गया है। बोल रहा है कि कवि ने अपनी एक आंख की तुलना दर्पण से क्यों की है। देखिए कितना अच्छा बात बोलते हैं कवि। कवि ने अपनी एक आंख की तुलना दर्पण से क्यों किया है, उसके बारे में हम लोग क्या करेंगे अभी जानने वाले हैं ना। कवि ने अपनी एक आंख की तुलना दर्पण से क्यों किया है ना। चलिए जानते हैं कि उत्तर में दिया है कि कवि ने बोलते हैं कि कवि ने अपनी एक आंख की तुलना दर्पण से इसलिए की है कि क्योंकि दर्पण स्वस्थ और क्या होता है, स्वस्थ और निर्मल होता है। जो दर्पण होता है, क्या बताते हैं कि जो दर्पण होता है स्वस्थ और क्या होता है, निर्मल होता है। बोल, बोल रहे थे कि कवि ने अपनी एक आंख की तुलना दर्पण से इसलिए की है कि, कि क्योंकि दो दर्पण होता है स्वस्थ और क्या होता है, निर्मल होता है, जिसमें मनुष्य की वैसी ही प्रतीत छाया दिखती है जैसे कि वह वास्तव में क्या होता है, दिखता है। जिस प्रकार आप दिखते हैं उसी प्रकार आप क्या करते हैं कि दर्पण में क्या करते हैं, दिखाई देते हैं, वही बताते हैं। जैसे वह वास्तव में क्या होता है, होता है, जैसा व्यक्ति होता है वैसा ही क्या होता है, दर्पण में दिखाई देता है। कवि स्वयं को दर्पण के सामने स्वस्थ और निर्मल भावों को ओतप्रोत मानते हैं, जिससे हृदय की जरा सा भी कृत्रिम नहीं। इनमें से निर्मल भावों के कारण ही बड़े बड़े रूपवान लोग उनके चरण पकड़कर लालसा के साथ क्या करते हैं, मुख की ओर निहारते हैं। कवि बता रहे हैं कि बड़े बड़े लोग, मतलब क्या, जितने भी सुघर सुघर लोग हैं उनके पास ऐसा गुण नहीं है जिसने हम एक कविता लिखा है, उस कविता का नाम क्या है, कड़बक। जो एक आंख के रहने के बावजूद भी और एक कान के रहने के बावजूद भी हम क्या एक हमारे पास क्या वैसा रूपहीनता नहीं है जो हमारा रूप सुघर है, बल्कि हमारे पास वह ऐसा गुण है जिससे लोगों को क्या कर रहे हैं, विमोहित कर रहे हैं, अपनी ओर क्या कर रहे हैं, आकर्षण कर रहे हैं। कवि ने यही बताते हैं। चले चलते हैं हम लोग दूसरा नंबर क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं। चलते हैं दूसरा नंबर क्वेश्चन पे। बोलते हैं कवि कि अगर आप लोग अच्छा से इंट्रोडक्शन क्लास एकदम नहीं देखे हैं, इसकी पूरे जीवन परिचय किस तरह से इसमें बताया गया है, किस तरह से पूरे लाइन बाय लाइन का अर्थ निकाल कर बत समझाया गया है, उसको जाकर आप देख सकते हैं। जाइए वहाँ सब जाकर देख सकते हैं फिजिक्स स्टार्ट क्लास के प्लेलिस्ट है ना। चलिए चलते हैं हम लोग। जो दूसरा नंबर हम लोग क्वेश्चन बोल रहा है कि बोल रहा है कि कवि बोल रहा है कवि ने किस रूप में स्वयं को याद रखने की इच्छा को व्यक्त करते हैं। कितना अच्छा बात करते हैं, कवि ने स्वयं को याद रखने की इच्छा को क्या करते हैं, व्यक्त करते हैं। देखिए हम वैसा ही क्वेश्चन हम आपके पास ले हैं, जो पांच क्वेश्चन लाए हैं, छह क्वेश्चन है, जो पूरे एग्जाम में 2000 हम बताते हैं कि 2019 से लेकर 2009 से लेकर 2023 तक में जितना भी प्रश्न पूछे गए हैं उस वी वी आई क्वेश्चन को हम आपके क्या है ले आए ना। इस क्वेश्चन के बारे में जितने भी एकदम इंपॉर्टेंट है जो बार बार लगातार में पूछा गया है वही प्रश्न को आपके पास ले आए हैं ना। चलिए चलते हैं, हम लोग जानते हैं कि दूसरा क्वेश्चन क्या बताते हैं। बोलते हैं कि कवि ने, कवि ने किस रूप में स्वयं को याद रखने की इच्छा को व्यक्त और उसकी इच्छा को क्या कहते हैं, क्रम को बताए हैं। चलिए जानते हैं कवि क्या बताते हैं। बोलते हैं कि कवि मलिक मोहम्मद जायसी ने अपने समृद्धि की रक्ष, रक्षार्थ की इच्छा प्रकट की है, उसका वर्णन अपने कविताओं में किया है। कवि कहना चाह, कहन, कवि कहना चाहते हैं कि मैं जानूं, मतलब कि मैं, मैं जान बूझकर संगीत स्वयं काव्य की रचना की है ताकि इस संबंध के रूप में संसार मेरी कृत्रिम की बरकरार करे और काव्य कृति की वर्णित प्रगाढ़ प्रेम की स्वर्णता, न्याय की असुरता की सिंचित और यानी गठित वीरता से प्रदान का काव्य है। कोई बताना चाहते हैं कि हमने जो कविता लिखी है, इस कड़बक कविता को लिखी है, जानबूझकर लिखी है। ऐसा क्यों, ऐसा क्यों जानबूझकर कवि ने बताए हैं? बोलते हैं कि हम इसलिए, इसलिए कविता को जानबूझकर लिख रहे हैं कि हमारे पास क्या वैसा रूप नहीं है जिसे हम सुघराई अपने का दिखा सके। हमारे पास वैसा आँख नहीं है जो सब लोगों के पास है, वैसा आँख नहीं है, बल्कि हमारे पास क्या है, एक ही आँख है और एक ही कान है। क्या बताते हैं कि एक ही हमारे पास क्या है, आँख है, और हमारे पास क्या है, एक ही, एक ही क्या है, एक कान है न, एक ही है नहीं है, एक ही एक ही हमारे पास क्या है, कान है। इसी के लिए हम अपने ए, अपने नाम को चलाने के लिए, नाम चलाने के मतलब बताते हैं कि हम, हमारे पास न ही एक आँख है न ही एक कान है, बल्कि हमारे नाम को व्यक्ति ऐसा हम दुनिया में अगर हम आए हैं तो ऐसा काम कर दे जिसे हम धरती पर रहें चाहे ना रहे, लेकिन जो हमारा नाम का है बना रहे, बना रहे। इसलिए कवि कहते हैं कि हम धरती पर रहें चाहे ना रहे, लेकिन हमारी कविता जब तक लोग पढ़ेंगे तब तक हमें क्या करेंगे, याद करेंगे। यही कविता में बताते हैं। एकदम एकदम बेहतरीन तरह से जाना चाहते हैं तो जाइए वहाँ से फिजिक्स स्टार्ट क्लास के प्लेस से वहाँ सब जाकर क्या दे सकते हैं। चलिए चलते हैं हम लोग तीसरा नंबर क्वेश्चन हम लोग को बोल रहा है कि चलते हैं हम लोग तीन नंबर क्वेश्चन हम लोग को बोलता है कि बोल रहा है तीन नंबर क्वेश्चन कि भाव को क्या करना है, स्पष्ट करना है, मतलब कि भाव को स्पष्ट रूप से करना है। बोलते हैं कि जो लही लम, जो लही अम्बहु डभ न होई, लही लही सुगंधे बस न सोई। कितना अच्छा बात बोलते हैं कवि, जो लही अम्बे डभ न सोई, लही सुगंधे बस न सोई। क्या अच्छा बात करते हैं। हम लोग तो इंट्रोडक्शन क्लास के मतलब कि पूरे परिचय जो हम लोग किए हैं, संपूर्ण अर्थ जो निकाले हैं कड़बक का, उसमें तो इतना बेहतरीन तरह से जाने हैं कि जो लही अम्बे डब न होई, लही सुगंध बसा न सोई। मतलब क्या बताएँ कि अम्बू मतलब क्या होता है, आम बताए हैं। डब के मतलब जहाँ से आम आप क्या करते हैं, तोड़ते हैं। सुगंध मतलब क्या है, जो तोड़ने के बाद क्या होता है, सुगंध निकलता है। बसाई मतलब क्या, जो बसाई मतलब होता है बसा ना सोई मतलब क्या, सुगंध बरसाते रहता है, मतलब क्या जहाँ ले जाए कहता है क्या एकदम चारों तरफ से क्या गमकता रहता है, उसी को बोलते हैं बसाई बताए हैं ना। एकदम पूरी तरह से जान चुके हैं। अभी हम आपको समझा देते हैं कि कवि बताना चाहते हैं कि जो लही अम्बे डब न होई, लही सुगंध बसा न सोई। बताना चाहते हैं कवि कि जब आप किसी पेड़ से आम को क्या करते हैं, तोड़ कर ले आते हैं, तो उसे नुकीले भाग पर क्या होता है, डिबडिबा पदार्थ नहीं तो चिपचिपा पदार्थ जैसा निकलता है। उससे क्या होता है कि कुछ गंध निकलती है, उसी गंध के बारे में बताते हैं। अगर पेड़ में, अगर आम के पेड़ में, अगर जो पेड़ में आम का भाती अगर ना ले तो उससे गंध नहीं निकलेगा। मतलब आम जब तक आम के पेड़ में एक भाती नहीं लेगा तब तक उसमें गंध सुगंधित नहीं होगा। जब भी उसमें क्या होगा, पेड़ में एक आम आएगा और आम को आप जब तोड़ कर ले आएँगे, उस डाब निकलेगा तो उस डाब पर क्या होगा, कुछ सुगंधित सुगंध निकलता है। उसी को बताए हैं कवि ने इस कविता में ना। चलिए हम लोग जानते हैं कि इसके आंसर में क्या हम जानते हैं कि प्रस्तुत पंक्ति में कवि क्या बोलते हैं। चलिए प्रस्तुत पंक्ति में प्रथम कड़बक में सिद्ध की है कि इस कविता की रचना मलिक मोहम्मद जायसी की है। मतलब जो इस कड़बक के रचयिता है कौन है, बोलते हैं कि प्रस्तुत पंक्ति कड़बक में इस कविता के रचयिता मलिक मोहम्मद जायसी जी हैं। इस पंक्ति के द्वारा कवि ने अपनी विचार को प्रकट, विचार को प्रकट करने का क्या करते हैं, काम करते हैं। जिस प्रकार आम में, जिस प्रकार आम में नुकीली डाभे नहीं निकलती तब तक उसमें सुगंध नहीं आती, यानी आम के सुगंध आने के लिए डाभ युक्ति मंजीर का निकलना जरूरी होता है। अभी हम बताए हैं जिस प्रकार अगर आम का पेड़ है उसमें जब तक आम डूब नहीं निकलेगा तब तक उसे सुगंध नहीं निकलेगा। जैसा ही डूब निकलता है, मतलब जैसा ही डूब डब युक्ति मंजीर का निकलना शुरू होता है, जिससे डाब का क्या होता है, डाब के कारण आम की खुशबू बढ़ जाती है और उससे क्या होता है, ठीक है उसी प्रकार गुण को बल का व्यक्ति समाज को आदर्श पाने के लिए हकदार बन जाता है, हकदार बन जाता है। इसकी गुणवत्ता उसके व्यक्तित्व की निखार ला लेती है। मतलब कवि बताना चाहते हैं कि जब किसी व्यक्ति की अगर पहचान करना है तो उस व्यक्ति की क्या, उसकी कठिनाई पर जाइए, वो व्यक्ति कितना कठिनाइयाँ कर सकता है, उसी कठिनाई के बारे में बताते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोले कि इसी के आगे चलते हैं हम लोग। चलिए जानते हैं कि आगे हम लोग चलते हैं कि बोल रहे हैं कि काव्य शास्त्री प्रयोग की दृष्टि से यहाँ पर, काव्य शास्त्री दृष्टि से यहाँ पर अत्यंत विस्तृत वाक्य, वाक्यगत वाक्य ध्वनि है। यह ध्वनि प्रयोग जनवाक्कृति लक्ष्य के आधार पर लेकिन खड़ी होती है। इनमें से वाच्यांग तक, वाच्यांग तथा अर्थता त्यागी रह, रहता है और एक दूसरे का अर्थ निकलता है। इस पंक्ति में दूसरे अर्थ में यह है जी, जब तक मनुष्य की दोष नहीं होता तब तक उसमें गरिमा नहीं आती। डाभ मंजीर आने से पहले आम के वृक्ष की नुकीली टोसे निकल आती है। मतलब जिस प्रकार अगर आम के पेड़ लगाए हैं तो आम के पेड़ से आम की उत्पादन होने से पहले उसे क्या निकलता है, टोसे, मतलब क्या, एक नुकीला पदार्थ निकलता है जिसे क्या बोलते हैं, टोसे के रूप में निकलता है ना। चलते हैं हम लोग दो नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। दो नंबर क्वेश्चन हमको दिया है कि दे, दे सकता है उसी भी के फॉर्म में, पांचवे के, तीसरे के फॉर्म में दिया दूसरा ना, पहला में पूछा था और दूसरा में आता है हम लोग का रक्त की लय का क्या अर्थ होता है ना। हमने तो यहाँ पे तो बता ही चुके हैं कि रक्त की लय के क्या अर्थ होता है, रक्त की लय के क्या अर्थ होता है, इतना अच्छा तरह से हम लोग समझ चुके हैं। कवि यहाँ पे रोने की भी बात करते हैं। कवि बोल रहे हैं कि रक्त की लय का क्या अर्थ है, बोलते बोलते हैं कि रक्त की लय का क्या अर्थ है। बोलते हैं कि कवि जिस प्रकार अपने इस कविता को जिसे जिसे लिखा है उस कविता में बोल रहे हैं कि हम अपने आंसू की तरफ पहुंचाते रक्त को क्या करते हैं, लई के गोंद की समान क्या करते हैं, जोड़ जोड़ कर लिखते हैं। उसी प्रकार बोलते हैं कि इस कविता को हमें लिखने में इतना कठिनाइयाँ हुई है जिससे हमारे आंखों से क्या निकल जाती है, आंसू निकल आती है। यहाँ बताते हैं हाँ, चलिए जानते हैं कि इसके उत्तर क्या हो सकता है कि कवि जायसी कहते हैं कि कवि मुहम्मद जायसी अर्थात मैंने यह काव्य रचना सुना है इस काव्य की जिसमें से जिनमें से सुजा मतलब सुजा उसी प्रेमी प्रेम की विधा का अनुभव हुआ है, है। मैं इस काव्य इस मैं इस कथा में रक्त रूपी लय के द्वारा जोड़ा हूँ। इस इसकी गाढ़ी प्रीति आंसू से भिंगोता हूँ। यह सोचकर मैंने इस ग्रंथ यह ग्रंथ का निर्माण किया जिसे जगत की जगत की कदाचिर मेरी यह निशानी की क्या सेच बनी रहेगी। बोलते हैं कि हमने जो लिखा है, मैंने यह कथा रक्त रूपी रक्त रूपी लय से जोड़ा है। बोल वही बताया ना कि जो यह कथा लिखे मतलब कविता लिखे रक्त रूपी लय से जोड़ा है। इसकी गाढ़ी प्रीति आंसू की भिंगोई और इस सोच कर मैंने यह ग्रंथ को क्या किया है, निर्माण किया है। जगत की कादित मेरी यह निर्माण शेष बनी ची रहेगी। बोल रहे हैं कि हम धरती पर रहें चाहे ना रहे, लेकिन जिस जो जो हम कविता लिखे हैं इस धरती पर बने रहेगी। हमारे जितने भी मतलब कि आगे पीछे वाले व्यक्ति होंगे, जो जो हमारे क्या पढ़ेंगे, कविता पढ़ेंगे, वह वह हमारे क्या करेंगे, हमको याद करेंगे और हमसे विमोहित होंगे और हमारे तरफ क्या होंगे, आकर्षित होंगे ना। चलिए जानते हैं अगले तीसरा नंबर क्वेश्चन हम लोग को बोल दे रहा है कि तीसरा नंबर क्वेश्चन हम लोग को आ रहा है कि बोल रहा है तीसरा नंबर क्वेश्चन की मुहम्मद यवी बोल रहे हैं कि मुहम्मद यवी कवि जोरी सुनावा, यहाँ कवि जोरी शब्द का प्रयोग किस अर्थ में किया है। बोलते हैं कि मुहम्मद यवी कवि जोर सुनावा, यहाँ कवि ने जोर शब्द का प्रयोग किस रूप में किया है। जोर शब्द का प्रयोग यहाँ पे जोर शब्द का जो कवि प्रयोग करते हैं, जोड़ जोड़ कर प्रयोग करते हैं। क्या पढ़ते हैं तो जोड़ जोड़ कर प्रयोग करते हैं ना। जोड़ जोड़ का मतलब होता है कि बोलते हैं कि हम रक्त रूप को क्या करें, थोड़े थोड़े रक्त की लई बना कर क्या करें, जोड़ जोड़ कर प्रयोग किया है। उसी प्रकार हम जानते हैं कि इसके अर्थ क्या निकलता है न। चलिए जानते हैं कि मुहम्मद यवी मुहम्मद यवी कवि मुहम्मद यवी कवि जोई सुनावा, जोरी शब्द का प्रयोग कवि ने रचना के अर्थ में किया है, रचना में अर्थ में किया है। अर्थात मैंने यह काव्य की रचना सुनाई है और कवि यहाँ कवि यह कहकर तथ्य की उजागर करना चाहते हैं और कि मैं रतन सेन पद्मावती आदि जिन पात्र के लेखक लेकर अपने ग्रंथ की रचना की है, उसी प्रकार वास्तव में क्या कोई ए, वास्तव में कोई वास्तव में कोई, वास्तव में कोई उत्तर, मतलब बोलते हैं कि वास्तव में कोई उत्तर, उत्तर मुहम्मद बोलते हैं वास्तव में कोई उत्तर मुहम्मद कवि जोरी सुनावा, जो आरती बोलते हैं कि जोर शब्द का जो प्रयोग कवि ने रचना रचकर अर्थ किया है और अर्थात मैंने यह काव्य रचना सुनाई है। कवि यह कहकर इसी तथ्य के उजागर करना चाहते हैं कि मैं रतन सेन पद्मावती आदि जिन पात्र को लेकर अपने ग्रंथ की रचना की है उसका वास्तव में कोई अस्तित्व नहीं, नहीं था, परंतु इसकी कहानी पात्र क्या है, रचलित रहती है, रचलित रहती है। चलिए चलते हैं हम लोग चौथा नंबर क्वेश्चन पे। बोलते हैं कवि बोलते हैं कि चौथा नंबर क्वेश्चन बोलते हैं कि दूसरे कड़बक का भाव के संदर्भ को क्या करें, स्पष्ट करें। यह क्वेश्चन बार बार जितने भी हमने आप, आपके पास छह क्वेश्चन हम ले आए, मतलब सब जोड़कर छह क्वेश्चन हम चार छः तीन चार चार दो पांच क्वेश्चन हुआ ना, पांच क्वेश्चन आपके पास हमने ले आया। जो पांच क्वेश्चन हमने आपके पास ले आए, जो भी भी क्वेश्चन है, भी भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो बार बार क्या हुआ एग्जाम में पूछा हुआ है ना। चलिए हम लोग चलते हैं कि है जो क्वेश्चन है एकदम मोस्ट भी भी है जो 2019 में का तो 20 में ये क्वेश्चन पूछा हुआ कि दूसरे शब्द में भाव के कड़बक के भाव को संदर्भ का करें, स्पष्ट करें। चलिए जानते हैं हम लोग इसको पढ़ते हैं कि क्या लिखा गया है। बोल रहा है कि उत्तर दूसरे काव्य बोल रहा है कि दूसरे कड़बक में कवि इस तथ्य की उजागर किया है कि इसमें रतन सेन पद्मावती आदि जिन पात्र को लेकर अपनी ग्रंथ की रचना की है उसकी वास्तव में कोई अस्तित्व नहीं था, परंतु इसकी कहानी पात्र प्रचलित, प्रचलित रही, परंतु इस काव्य के जिनमें से कोई भी सुना है उसकी प्रेम की पीड़ की विढ़ा का क्या करते हैं अनुभव हुआ है। कवि ने इस तथा के रक्त की रूप लई द्वारा जोड़ा है। इस गिरिढी, गिरिढी, गिरिढी के मतलब कि हथ होता है गाढ़ी प्रीति के आंसू से भिंगोई ही कवि इस काव्य की रचना किया है, क्योंकि जगत में उसकी निशानी बेची निशानी शेष बची रहेगी। और जब कवि यह कहना चाहते हैं कि तथा यह पढ़कर भी यह याद करेंगे जाएंगे। बोलते हैं कवि कि हम धरती पर रहें चाहे ना रहें, लेकिन जो हमारी प्रेम रूपी लताएं, बोल रहे हैं कि प्रेम की पीड़ा के भाव के रूप क्या हमें याद करेंगे। बोलते हैं जिस प्रकार रक्त की लई जोड़ा है उसी गिढ़ी प्रति आंसू के, मतलब कि जिस प्रकार इन्होंने कविता को इस कविता को लिखा है आंसू निकल आया है। कवि से बोल रहे हैं कि आंसू निकल आया है। इस भूइंग भीगी हुई मतलब कि बोलते हैं कि इस निशानी हम धरती पर इसलिए इस निशानी को छोड़कर जा रहे हैं। लोग जब भी हम हमारी कविता को पढ़ेंगे तब तब हमें क्या करेंगे, पढ़कर हमें याद करेंगे। क्या करेंगे तो बोल रहे हैं यहाँ पे कि हमको याद करेंगे। क्या करेंगे तो याद करेंगे। कवि बताना चाहते हैं कि जो जो भी पढ़ेगा हमें याद करेगा ना। वही बताते हैं कि इसलिए इतना मेहनत करिए, इतना मेहनत करिए जिससे दुनिया आपको हाथ में क्या आप रहें चाहे ना रहें, दुनिया हाथ में करने के मतलब कि आप रहें चाहे ना रहें, लेकिन आपकी अमरता देखते ही क्या लोग आपके आर आपकी ओर क्या हो जाए, आकर्षित हो जाए। जैसे आपकी अगर ज़िंदगी अगर समाप्ति हो जाए ना तो लोग आपकी क्या, लोग आपके पीछे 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 के मतलब हुआ कि आपकी ओर क्या हो जाए, आकर्षित हो जाए, आपको चाहने लगे। ऐसा जीवन जीना चाहिए, कवि बताना चाहते हैं ना। चलिए चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि जो पाँच नंबर क्वेश्चन दे रहे हैं हम लोग। चलते हैं हम लोग पाँच नंबर क्वेश्चन हम लोग को दिया है कि बोल रहा है कि पाँच नंबर एक क्वेश्चन में व्याख्या करना है ना। क्या करना है, व्याख्या करना है। वो बोल रहा है कि धनी सो पुरुष जस कीर्ति जासु, फूल मरे मरे न बासु। ये नीचे वाला लाइन है, हमने बताया है आपको, एकदम पूरा बेहतरीन बोल रहे हैं कि धनी सो पुरुष जस न कीर्ति जासु, फल मरे मरे न बासु। कितना अच्छा से हम लोग पढ़े थे इंट्रोडक्शन क्लास में। चलिए हम लोग जान लेते हैं क्वेश्चन के ना। तो बोल रहे हैं कवि, चलिए कुछ समय इसके बारे में समझा देते हैं, समझाने के बाद क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं ना। तो कवि बताना चाहते हैं कि फूल मरे मरे न बासु। कवि बताते हैं कि फूल आप लोग गेंदा के फूल का प्रयोग तो करबे किए होंगे, काहे कि आप लोग किशोरावस्था में तो गेंदा का फूल तो जानबे करते होंगे गेंदा का फूल क्या होता है ना। तो गेंदा का जैसे ही आप लोग क्या करते हैं कि फूल को लेते हैं, नाक के पास जैसे ही ले आते हैं तो सूंघते हैं नाक से, एकदम सुगंधी देता है। क्या होता है, सुगंध देता है, देता है कि नहीं, सुगंध देता है। आप क्या करें, इसी फूलवा को दस दिन बाद क्या, तो दस दिन बाद आप रख कर फिर उस फूल को सूंघिएगा तो उसे क्या होगा, सुगंध निकलेगा, निकलेगा कि नहीं निकलेगा। उसी प्रकार अगर आप तुलसी की पत्ता भी ले लेंगे, तुलसी की पत्ता लेकर आप सूंघ लीजिए ना, सूंघने के बाद फिर उसे दस दिन के बाद चाहे ग्यारह दिन के बाद उसे सूंघिएगा, यह बिल्कुल वैसा ही सुगंध ही देगा, बल्कि इसकी सुगंध में परिवर्तन ना होगा और ना ही इससे सुगंध भागेगा ना। उसी प्रकार बोल रहे हैं कवि कि फूल मरे मरे न बासु, फूल को भले ही आप काट कर अगर जहाँ पे आप पेड़ लगाए हैं ये तुलसी जी का, और तुलसी जी के पेड़ अगर काट के भी हटा देंगे ना तो वह सुगंध वहाँ पे बना रहेगा। उसी प्रकार बताते हैं कि जीवन की अपनी चक्र के बारे में भी कवि उसी प्रकार बताते हैं। कवि की जीवन की चक्र के रूप में भी कवि उसी प्रकार बताते हैं। जीवन के चक्र भी मतलब कि बताते हैं, जीवन के चक्र के मतलब कवि कहते हैं कि जो जीवन हम लोग का जो है ना जीवन उसी प्रकार बीतता है जिस प्रकार जो फूल है। फूल के कहने के मतलब कि ए, जो बोलते हैं कि धरती पर हम रहें चाहे ना रहें, लेकिन जो हमारा जीवन बनना चाहिए, मतलब कवि का यही सपना था कि हम धरती पर रहें चाहे ना रहे, लेकिन हमारा जो नाम रहे, नाम रहे, बना रहे। आखिर बनेगा कैसे? तो उन्होंने सोचा कि हमने एक कहानियाँ लिखी, कृत्य लिखी, अनेक प्रकार की कविता भी लिखी और बुक अपना क्या कर दे, निर्माण कर दे। निर्माण करने का मतलब उन्होंने निर्माण करने का एक ही साधन निकाला था क्या हमारे पास एक ही आँख है और एक ही क्या है, कान है, जिससे हमारे पास हर एक व्यक्ति के पास क्या है, दो कान है और दो आँख है। वह व्यक्ति हमारे जैसा क्या कार्य नहीं कर सकता, इसलिए बोलते हैं कि हम उन लोगों से क्या है, अलग हैं। क्या है तो अलग हैं, उन लोगों से हमें अलग बनना है। अलग क्यों बनना है, बताना यही चाहते हैं कि हमारे पास एक ही आँख है और क्या है, एक ही कान है। इसे बल्कि अनेक पर लोगों के पास क्या है, दो कान है और दो आँख है, जिससे इन व्यक्ति भी हमारे जैसा क्या कर सकते हैं, कविता नहीं लिख सकते हैं। बोलते हैं कि हमारे जैसा कविता नहीं लिख सकते। कौन बोलते हैं? मलिक मोहम्मद जायसी जी बोलते हैं कि हम दो आँख वाले व्यक्ति हमारे जैसा कविता नहीं लिख सकते, जो हमारे बल्कि हमारे पास एक आँख है और एक ही क्या है, कान है, जिससे हम जो कविता लिख रहे हैं वो लोग क्या हमारे तरफ क्या हो जाते हैं, विमोहित हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, हमारे तरफ विमोहित हो जाते हैं। विमोहित के मतलब कोई भी हमारे कविता को पढ़ता है, हमारे दो शब्द बोलने के लिए क्या सक्षम हो जाता है, जो भी हमारी कविता को पढ़ता है हमारे तरफ क्या हो जाता है, आकर्षित हो जाता है। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए चलते हैं कि ढेर डीपली जाने से क्या होगा फ़ायदा, और जानने जानना होगा तो जाइए फिजिक्स स्टार्ट करके पहले से वहाँ जाकर दे सकते हैं ना। चलिए जानते हैं कि इसके बोल रहा है क्या, इसका आंसर क्या होगा। बोलते हैं कि प्रस्तुत पंक्ति में जैसी लिखित कड़बक में द्वितीय भाग में बोल रहा है कि प्रस्तुत पंक्ति जैसी द्वारा लिखित कड़बक, मतलब मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा क्या लिखा गया कड़बक में द्वितीय भाग की पंक्ति में पंक्ति में कवि कहना, मतलब कि कवि का कहना है कि जिस प्रकार पुष्प अपने नश्वर शरीर का त्याग कर लेता है किंतु उसकी सुगंध धरती पर क्या होता है, परिख्यात रहती है, ठीक उसी प्रकार जो हमारा व्यक्ति है, व्यक्ति भी इस धाम पर अवतरित होकर अपनी कृति की पताका, मतलब कृति का पताका सदा के लिए क्या इसी स्वभाव में फहरा जाते हैं। पुष्प सुगंध दृश्य ईश्वरीय लोगों भी कृतियाँ विशिष्ट नहीं होती, बल्कि यह योगातर उनकी लोगों को क्या हितकारी भावनाएँ जन जन की कंठ की क्या जन जन की कंठ में विराजत करती है। आप लोग को बताते हैं कि जितना भी कोई लिखावट चीज़ पर जाता है तो लिखावट चीज़ पर नहीं जाना चाहिए। जो व्यक्ति अगर आपको कोई चीज़ समझा दिया ना, उस चीज़ से आपको अगर अच्छा समझ में आ गया, उसे समझने के पश्चात पश्चात जितने हम आपने इतना चीज़ बताए हैं उतना चीज़ अगर आप इस में लिख दीजिए ना, आपका पूछे पाँच नंबर आपका कंप्लीट हो जाएगा, सीधे पाँच नंबर का कंप्लीट हो जाएगा। आप हमारे लिखावट पर जितने भी हम आप लोग को लिखे हैं सब लिखावट पर जाइएगा, लिखावट कभी ज़िंदगी में याद नहीं होगा, लेकिन जो व्यक्ति किसी चीज़ को समझा देता है उसे आप पढ़िएगा तो पूरा जीवन तक याद रहेगा। तो है लिखावट आपको क्या करेगा, दो दिन तीन दिन चार दिन रटिएगा या कभी ज़िंदगी में याद नहीं होगा। हम उन व्यक्ति के लिए है वीडियो बनाते हैं जो व्यक्ति पूरा जीरो लेवल का है, जीरो लेवल का है, और वो आप व्यक्ति क्या करना चाहते हैं, हम जीरो लेवल से क्या वो हाई लेवल पे जाए जाना चाहते हैं, तो उन व्यक्ति के पास यह वीडियो हमारा विदा कर दीजिए जिनको सफा समझ में नहीं आता है, उनके पास बोल दीजिए कि ये वीडियो देखने के लिए। उसके बाद अगर समझ में ना आए तो हमारे कमेंट में लिखे कि सर हमको समझ में नहीं आया, उसे उस दिन से हम अगला वीडियो बनाना बंद कर देंगे ना, ठीक है। इसलिए हम बताते हैं कि अगर आप हमारे ध्यानपूर्वक से पढ़ लिए और एग्जाम में नहीं लड़ा तो देखना, उसके बाद हमसे पूछना कि सर एग्जाम में नहीं लड़ा है ना। चलिए चलते हैं कि हम लोग इसके आगे चलते हैं, ठीक है। तो इतना ही अगर आप लोग लिख लीजिए तो आपका पाँच नंबर कंप्लीट हो जाएगा। और ऐसा ही वीडियो देखने के लिए जाइए फिजिक्स स्टार्ट क्लास के प्लेलिस्ट में, स्टार्ट क्लास के प्लेलिस्ट में वहाँ सब जाकर क्या अनेक प्रकार के वीडियो डाल चुके हैं। इसका वीडियो एकदम बेहतरीन तरह से इंट्रोडक्शन के साथ साथ परिचय भी क्या आराम से उसमें बताए हैं, उसमें अच्छा से बताए हुए हैं, वहाँ सब जाकर क्या दे सकते हैं। जाइए फिजिक्स स्टार्ट के प्लेलिस्ट से वहाँ जाकर देखता, ठीक है, ठीक है। और अच्छा समझ में आया होगा तो वीडियो में क्या कमेंट करना क्या ना भूले। हम अगर कोई व्यक्ति कहेगा कि सर आपकी ये बुक में तो नाइन क्वेश्चन दिया है, क्या बोलिएगा कि सर बुक में तो नौ क्वेश्चन दिया है, आपने सिर्फ खाली पाँच क्वेश्चन क्यों बताए हैं। तो हम बता रहे हैं कि आपको हम, हमारा सिद्धांत तो वही है कि आखिर विदाउट चीज़ याद करने से क्या फ़ायदा होगा। हम उसी चीज़ को ले आए हैं जो बार बार एग्जाम में क्या हुआ है, पूछा हुआ है ना, बार बार जो एग्जाम में पूछा हुआ है उसी क्वेश्चन को हमने क्या कर लिया है कि पांच क्वेश्चन लिया है ना, ठीक है। और ऐसा ही वीडियो देखने के लिए जाइए फिजिक्स स्टार्ट क्लास के पहले से, वहाँ से आप जाकर क्या दे सकते हैं ना, ठीक है। और लेकिन अच्छा वीडियो लगे तो क्या लाइक और कमेंट करना क्या ना भूलें, ठीक है।